हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सभी अच्छे सो होगी तो चलिए आज हम बनाते हैं आलू की सबजी जब घर में कोई सबजी ना हो तो ऐसे बनाए आलू की सबजी एक प्याज एक टमाटर हरी मिर्च अलाहसन यहाँ पर मैं आलू छील चुकी हूँ ऐसे हम अब कट कर लेते हैं ज्यादा हमें नहीं मोटा कट करना है नहीं पतला बिल्कुल हमें ऐसे ही काटना है तो हम अपने सारे आलू ऐसे ही काट लेते हैं आपके घर में कोई सबजी ना हो तो ऐसे सबजी बना करके खा सकते हैं बहुत बढ़िया बनता है तो हम तरके के दील गरम जाई ही तो यहां इस में डाल देते हैं तो यहां पर इसे अच्छे से हम फराइ बहुत देखे समझना इसे तो यहां ऐसे पänd़ियो जाना ऐगा प्याज फराई हो चुकी है, मैं यहां पर आलु डाल रही हूँ, अइसे अच्छे से हम भुनाई कर लेंगे, यही पर आपना जो मसाला है वो डालेंगे, अधि चमच में मिर्ची पाउडर इसमें ले रही हूँ, अही पर अधि चमच हम हल्दी पाउडर लेंगे, अईसे 20-15 इस सबजी बन करजा हैं। यह उसमें टमाटर हैं। यह उसमें पनाई य। तरी के लिए हमें इसमें ज्यादा तरी नहीं चाहिए बिल्कुल लद्धत सब्जी चाहिए बिल्कुल आलू के इस सिंपल तरीके से सब्जी में बनाना बता रहे हूं बहुत टेश्टी और यम्मी लगता है सब्जी को छोड़ देते हैं बीच बीच पे हम चलाते रहेंगे देखिए यहाँ पर सब्जी कितना बढ़िया लग रहा है बिल्कुल सिंपल तरीके से ज्यादा इसमें मसाले भी नहीं है बिल्कुल सिंपल तरीके से रोटी से पराठे से बहुत बढ़िया लगता है सब्जी खानने में को चुगा है मैं यहाँ पर गैस को बन कर देती हूँ देखिए कितना बढ़ी अलग रहा है सबजी है दोस्तों मेरे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सेर करें पिलीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हूँ अगले वीडियो में नई रेस्पी के स आप थैंक यू